आ गए सभी? बिल्कुल करते हैं। चलो आज की इस क्लास की शुरुआत। बिल्कुल सर, कहाँ तक पढ़ लिया था अपन ने? हाँ कल ही हुई है, बस एक ही क्लास हुई है अभी तक हमारी राजस्थान इतिहास की, और आज ये हमारी दूसरी क्लास है। हाँ, किसी के पास नोटबुक हो तो बताइए कहाँ तक पढ़ लिया था अपन ने? बिल्कुल, अच्छा, आपके पास, अच्छा चलो बहुत बढ़िया। ये किसने बनाया बोर्ड के ऊपर आज, किसकी कलाकारी है? बिल्कुल बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा बनाया है बनाने वाले ने, बिल्कुल अच्छा विक्रम जी ने बनाया है। बिल्कुल कोई बात नहीं, बिल्कुल बनाना भी चाहिए, टैलेंट है, टैलेंट को बाहर निकालना चाहिए। बिल्कुल बहुत बढ़िया, चलो बढ़िया गया अपन। अब सब आ गए, अब पीछे से गेट बंद कर दो, फिर हम क्लास की शुरुआत करते हैं। बिल्कुल सर, अब अपन कल जो राजस्थान का इतिहास है उससे कुछ बेसिक जानकारी थी वो हमने प्राप्त कर ली थी ना। अब उसके अंदर हमने क्या क्या देखा था, देखो राजस्थान इतिहास के बारे में अपन ने देखा कि राजस्थान इतिहास जो राजस्थान का प्राचीन इतिहास है बिल्कुल उसको दो भागों के अंदर विभक्त किया गया था ना। कौन कौन से, एक तो राजस्थान के प्रमुख स्रोतों के अंदर है ना, और दूसरा था प्राचीन सभ्यता। इन दोनों के बारे में मैंने आपको कल की क्लास के अंदर बता दिया, आपके नोटबुक के अंदर ये नोट डाउन है। और जो राजस्थान के प्रमुख स्रोत हैं उसको तीन भागों के अंदर हमने वर्गीकरण किया था। तीन भागों के अंदर वर्गीकरण किया ना, कौन कौन से थे, किस किस को पता है कि तीन भागों के अंदर हमने जो वर्गीकरण किया वह कौन कौन सा है? हाँ बिल्कुल, एक तो है पुरातात्विक स्रोत, एक इतिहासकार और तीसरा है साहित्यकार। अब इसके पश्चात हमने देखा था पुरातात्विक स्रोतों के बारे में। पुरातात्विक स्रोत क्या गया, अच्छा पुरातात्विक पुरातात्विक स्रोतों के बारे में देखा था ना अपन ने, जैसे अभिलेख देख लिए कि अभिलेखों के अंदर हमने जैसे shilalekh है, गुहाभिलेख है, परिस्थिति है, मूर्ति लेके और पट्ट लेके, इनके बारे में हमको जानकारी प्राप्त करनी है। सिक्कों के बारे में देखना है और जो मर्द बांड है उनके बारे में उनको देखना है भाई साहब, है ना। यहाँ तक लिख लिया था कल अपन ने सबने, हाँ जिसने नहीं लिखा किसी अपने साथी से नोटबुक ले लेना और नोट डाउन कर लेना। ओके, अब इसके पश्चात हम देखेंगे जो राजस्थान है अपना, क्या है भाई साहब, राजस्थान का इतिहास ही पढ़ रहे हैं ना अपन? बिल्कुल हाँ, आप भारत का इतिहास पढ़ने लग जाओ, भारत का इतिहास नहीं आएगा हमारे पशु परिचर के अंदर, और हमारे क्या आएगा, राजस्थान का इतिहास। अरे सीधी सी बात है ना, इतिहास दे रखा है, सिलेबस आपके पास उपलब्ध नहीं है क्या? सिलेबस के अंदर सिर्फ राजस्थान का इतिहास लिखा हुआ है, उसके अंदर कोई भी टॉपिक मेंशन नहीं कर रखा। अब जो इतिहास सब दे दिया तो इतिहास के अंदर हमको सब कुछ पढ़ना है ना, इसमें क्यों कंफ्यूज हो रहे हो? सब कुछ पढ़ना है अपन को। हाँ जैसे कोई टॉपिक मेंशन कर देते इसके अंदर तो अपन उसी हिसाब से पढ़ते, लेकिन टॉपिक तो मेंशन नहीं, नहीं कर रखा इसके अंदर। किसने बोला? नहीं, गलत है बेटा। क्वेश्चन कहाँ से भी आ सकता है, बिल्कुल कंप्लीट चर्चा करेंगे अपन। ओके, हाँ ऐसा आपके पास सिलेबस के अंदर लिखा हुआ है कि सर ये टॉपिक ही पढ़ना है, तो मेरे को बताओ किसके पास लिखा हुआ है। अब चलो करते हैं आज की इस क्लास के अंदर शुरुआत। अब किसी को भी समस्या हो तो हम बाद में चर्चा करेंगे उसके ऊपर। एक घंटे का समय मिलता है अपन को, उसके अंदर भी आप 10-15 मिनट तो ऐसे ही खर्च कर देते हो। अब जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग है, क्या भाई साहब, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, इसकी स्थापना किसके द्वारा की जाती है? इसकी स्थापना की जाती है अलेक्जेंडर कनिंगम के, कनिंघम के द्वारा। 1861 के अंदर स्थापना की जाती है। कब की जाती है स्थापना? 1861 के अंदर किसके द्वारा? अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा। अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा, अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग है उसकी स्थापना की जाती है। और कब की जाती है? 1861 के अंदर। अब ये भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग है, इसका मुख्यालय कहाँ पे? इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर। कहाँ पे? नई दिल्ली के अंदर है भाई। हाँ पूछा जाता है ना इनसे क्वेश्चन, क्यों नहीं पूछा? किसने कहा कि नहीं पूछा जाता? और जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग है इसका पुनर्गठन भी होता है। पुनर्गठन, अभी पुनर्गठन कब होता है? 1902 के अंदर इसका पुनर्गठन होता है। और पुनर्गठन किसके द्वारा किया जाता है? पुनर्गठन जॉन मार्शल के द्वारा किया जाता है, जॉन मार्शल के द्वारा। हाँ, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना 1861 के अंदर। हाँ, नोट डाउन करते हुए साथ में चलो। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, हाँ, एक एक चीज नोट नहीं करवाऊंगा मैं, सिर्फ आपको शॉर्ट कीवर्ड लिखूंगा यहाँ पे और आपको नोट डाउन करते हुए चलना है। मैं नोट डाउन करवाता हूँ आपको ना। चलो लिखो, भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना, भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना 1861 के अंदर की जाती है। अब जैसे ये लिखा तो उसके नीचे लिख लेना अलेक-, अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा स्थापना की जाती है। मुख्यालय कहाँ पे? मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर। पुनर्गठन किया जाता है 1902 के अंदर। पुनर्गठन 1902 में जॉन मार्शल के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? बिल्कुल, किसके द्वारा? जॉन मार्शल के द्वारा पुनर्गठन किया जाता है। कब किया जाता है? 1902 के अंदर। क्लियर है यहां तक? बिल्कुल। चलो अब जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग है इसकी स्थापना कर दी भाई साहब। कब की अपने? अपन ने क्या है, अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी। कब की है? 1861 के अंदर। मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर है और पुनर्गठन किया जाता है 1902 के अंदर। किसके द्वारा? जॉन मार्शल के द्वारा पुनर्गठन किया जाता है। ओके, बिल्कुल। अब राजस्थान है ना, राजस्थान के अंदर पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग है, इसने कार्य करना कब प्रारंभ किया, ये भी पूछा जा सकता है अपन को एग्जाम के अंदर कि जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग है इसने राजस्थान के अंदर कार्य करना कब प्रारंभ किया है। बिल्कुल भाई साहब, इसने किया है 1871 के अंदर। 1871 के अंदर कार्य करना प्रारंभ किया। और किसके द्वारा किया जाता है? एच सी एल क्लाइल के द्वारा। H C L, H C L Carlyle के द्वारा। हाँ, पूछा जाता है ना एग्जाम के अंदर, ये भी पूछा जाता है, इसके बारे में भी ध्यान रखना है अपन को। हाँ, इसको भी नोट डाउन कर लो। इस प्रकार को राजस्थान में, राजस्थान में सर्वप्रथम पुरातात्विक सर्वेक्षण का कार्य, राजस्थान में सर्वप्रथम पुरातात्विक सर्वेक्षण का कार्य 1871 ईस्वी में H C L, H C L Carlyle के द्वारा किया जाता है। ये देखो नाम लिखा हुआ है बोर्ड के ऊपर, ये लिखना है आपको ना। 1871 में एच सी एल क्लाइल के द्वारा किया जाता है। हाँ बिल्कुल, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है ना अपन को एग्जाम के अंदर। हाँ बिल्कुल, क्वेश्चन बेटा इस प्रकार से पूछा जाएगा कि राजस्थान में पुरातात्विक सर्वेक्षण का कार्य सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रारंभ किया गया, तो आपको बताना है एच सी एल क्लाइल के द्वारा राजस्थान में सर्वप्रथम कार्य प्रारंभ किया जाता है। ओके बिल्कुल, ऑप्शन आएगा वहां पे। हाँ पहले तो चार ऑप्शन आते थे, अब एक ऑप्शन और आने लग गया। अब रात कितने ऑप्शन आते हैं भाई साहब? अब पांच ऑप्शन आते हैं। बिल्कुल, इनके बारे में भी ध्यान रखना है अपन को। पहले तो चार आते थे, अब एक ऑप्शन और आने लगाया। यदि आपको क्वेश्चन नहीं करना है तो आपको बताना है कि हम नहीं कर सकते, वहां पर पांचों ऑप्शन के ऊपर आपको गोला करना होता है। बिल्कुल, जो अभी एग्जाम दिए नहीं उनको तो पता है ना। ओके बहुत बढ़िया। आज जनसंख्या थोड़ी ज्यादा दिखाई दे रही, कल कहाँ चले गए थे सब? अरे जीमने में कुछ भी नहीं रखा, मूर्खों पढ़ा करो। जीमने तो बाद में होते रहेंगे, पहले नौकरी लग जाओ आप और डेली क्लास अटेंड किया करो। ऐसे काम थोड़ी चलने वाला है। डेली क्लास लेना है आप सबको ना। अच्छा कर लिया नोट डाउन यहाँ तक। अब आगे लिखना है भाई साहब आपको। अब ये जो अपन देख रहे हैं ना, जो सम्राट अशोक का नाम सुना है ना आपने सबने, सम्राट अशोक, सम्राट अशोक किस किस ने नाम सुना है सम्राट अशोक का? हवा नहीं करनी, सिर्फ ऐसे बताना है, हाथ खड़े कर दो कि सम्राट अशोक का हमने नाम सुना है। हाँ बिल्कुल, अब नीचे करो हाथ। सम्राट अशोक के ना, सम्राट अशोक के द्वारा शिलालेख लिखाए गए थे ना। सर्वप्रथम शिलालेख किसके द्वारा लिखाए गए थे? सम्राट अशोक के द्वारा शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ किया गया था ना। अब इसको लिखो, सम्राट अशोक ने, हाँ नोट डाउन करना है ना, सम्राट अशोक ने, सम्राट अशोक ने सर्वप्रथम, सम्राट अशोक ने सर्वप्रथम शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ किया। सम्राट अशोक ने सर्वप्रथम शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ किया।
हाँ, जो सम्राट अशोक था ना उसके द्वारा शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ किया जाता है। ये भी ध्यान रखना है पूछ ले आपको एग्जाम के अंदर कि किसके द्वारा शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ किया गया, तो आपको बताना है सम्राट अशोक के द्वारा। अब ये शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ तो किसने कर दिया? सम्राट अशोक ने। अब ये शिलालेख है ना, अब ये शिलालेख कौन सी भाषा के अंदर लिखे जाते थे? शिलालेख किस भाषा के अंदर लिखे जाते थे? बिल्कुल किस भाषा के अंदर? संस्कृत भाषा के अंदर। संस्कृत भाषा के अंदर ये शिलालेख लिखे जाते। किस भाषा में लिखे जाते थे भाई? संस्कृत के अंदर, संस्कृत, संस्कृत है ना। अभी इनकी लिपि के बारे में भी पूछा जाता है। लिपि भाषा तो संस्कृत थी, अब लिपि के बारे में पूछा जाता है कौन सी लिपि के अंदर कौन सा शिलालेख लिखा जाता है। अब जो भी अपन शिलालेख पढ़ेंगे ना उनके बारे में देखेंगे सबके बारे में कि कौन सा शिलालेख किसके द्वारा लिखा गया, कौन सी लिपि के अंदर लिखा जाता है, कौन सी भाषा है। आवाज क्लियर आ रही है पीछे तक सबके पास? बिल्कुल। अब लिपि के बारे में पूछा जाता है। अब देखो लिपि एक तो महाजनी, महाजनी लिपि, एक नागरी लिपि, इन दोनों के बारे में ध्यान रखना है। लिपि, अरे सीधा लिखो ना, लिपि लिख लो। लिपि लिखने के पश्चात लिख लो कौन कौन से लिखा है। एक तो महाजनी और एक नागरी। ये लिपि है, इन लिपि के बारे में ध्यान रखना है आपको ना। बिल्कुल। ये जो शिलालेख है उनसे संबंधित कुछ तथ्य हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखो सबसे पहले क्या तथ्य देखा था अपन ने कि भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना 1861 के अंदर की जाती है। हो गया याद? किनके द्वारा? बिल्कुल। कहां पे पुनर्गठन कब किया जाता है, किसके द्वारा? अरे जॉन मार्शल के द्वारा किया जाता है, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे लिखा हुआ है ना आपके सामने बोर्ड के ऊपर। अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा तो स्थापना की गई थी 1861 के अंदर, लेकिन पुनर्गठन किया जाता है जॉन मार्शल के द्वारा 1902 के अंदर। क्लियर है यहां तक?
अब इसके पश्चात देखा था अपने 1871 के अंदर, कब? 1871 के अंदर क्या होता है, राजस्थान में सर्वप्रथम पुरातात्विक सर्वेक्षण का कार्य प्रारंभ किया गया था। कब किया गया था? राजस्थान में पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग का कार्य प्रारंभ कब किया गया था? 1871 में। किसके द्वारा? एस सी एल क्लाइल के द्वारा। ये नाम याद रखना है आपको ना, किसके द्वारा किया जाता है? एस सी एल क्लाइल के द्वारा। लिखा हुआ है, लिख लिया ना, यहाँ तक नोट कर लिया सबने? बिल्कुल। अब जो सम्राट अशोक थे, सम्राट अशोक, सम्राट अशोक के द्वारा शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ किया जाता है। किसके द्वारा? सम्राट अशोक के द्वारा शिलालेख लिखाने का कार्य प्रारंभ किया जाता है। लिपि कौन सी है? लिपि है महाजनी और नागरी। शिलालेख है किस भाषा के अंदर है? संस्कृत भाषा के अंदर। भाषा के बारे में भी पूछा गया है क्वेश्चन है पहले, और आगे भी पूछा जाता है कि भाषा कौन सी है और लिपि कौन सी है, इनके बारे में ध्यान आपको रखना है। ओके, बिल्कुल। अब यहाँ तक किसी को कोई समस्या है? नहीं है, होगी भी कैसे? अरे शायरी, शायरी, शायरी कोई एग्जाम के अंदर थोड़ी पूछी जाएगी आपको। अभी तो क्लास शुरू हुई है और आते ही शायरी, कोई मजाक थोड़ी होता है बेटा ऐसे। शायरी का भी समय होता है सुनाने का। हाँ, जब क्लास का एंड होगा फिर मैं सुना दूंगा आपको। ओके, बिल्कुल। अब और क्या ध्यान रखना है अपन को ना, हाँ बिल्कुल। अब अपन देखेंगे शिलालेख। अब शिलालेख कौन कौन से उनके बारे में देखेंगे। शिलालेख, अब यहां से हमारा टॉपिक की शुरुआत होती है शिलालेख। अब शिलालेख के अंदर सबसे पहले हम देखेंगे कौन से शिलालेख के बारे में पढ़े। सबसे पहले पढ़ा जाता है बड़ली शिलालेख के बारे में। कौन से शिलालेख के बारे में पढ़ा जाता है? बड़ली शिलालेख। बड़ली शिलालेख। अबे बड़ली शिलालेख है भाई साहब, ये कहाँ पर है? चलो बताओ कहाँ पे, किस किस को पता है? चलो ये बता दो मेरे को तो कि शिलालेख किस किस के द्वारा पढ़े गए पहले, किसी के द्वारा नहीं पढ़े गए। चलो ये बताओ पहली बार कोचिंग कौन कौन कर रहा है आपके अंदर से? पहली बार ही कर रहे हो, पहले कोचिंग नहीं किया आपने कभी?
चलो कोई ना, करवाएंगे, कंप्लीट करवाएंगे। अब ये बड़ली शिलालेख है, इसके बारे में देख लें। अब ये बड़ली शिलालेख कहाँ पर है? बड़ली अजमेर के अंदर। सुना है अजमेर का नाम? अजमेर के अंदर एक दुर्ग भी बना हुआ है, किस किस को पता है दुर्ग कौन सा है? बिल्कुल बेटा बहुत बढ़िया, क्या नाम है आपका? कृष्णा, चलो बहुत बढ़िया। टोडगढ़, बिल्कुल बहुत बढ़िया बताया बेटा इन्हें, बिल्कुल। अब ये बड़ली शिलालेख है, ये कब खोजा जाता है ना? ये 433 ईस्वी पूर्व से, 433 ईस्वी पूर्व से या 443 ईस्वी पूर्व, दो डेट मिलती है इसकी, एक तो 433 ईस्वी पूर्व और 443 ईस्वी पूर्व। बिल्कुल हाँ, ईस्वी पूर्व ईसा मसीह के पूर्व का समय यानी पहले का समय तो किस नाम से जाना जाता है? ईस्वी पूर्व के नाम से जाना जाता है। हाँ, ये घटता जाता है ना बेटा, जैसे 433 आ गया ना, अब 434 नहीं आएगा पहले। अब भी तो ऐसे चलता है ना कि 2024 चल रहा है, अब 2024 के पश्चात 2025, 2026, और ईस्वी पूर्व में क्या होता था? अब 433 है तो 433 के पश्चात क्या आता है? 434 नहीं आएगा, 432 आएगा, है ना। फिर 432 के बाद में 431, 430 ईस्वी पूर्व, यानी उल्टा चलता है, है ना। ईसा मसीह है, ईसा मसीह के पूर्व का समय ईस्वी पूर्व और ईसा मसीह का जन्म के पश्चात का समय, बिल्कुल समझदार हो ऐसे तो आप सब, है ना। ओके, बड़ली शिलालेख बड़ली अजमेर के अंदर है। कहां पर है? बड़ली अजमेर के अंदर है। अब इसकी खोज किसके द्वारा की जाती है? बिल्कुल जी एच ओझा के द्वारा बड़ली शिलालेख की खोज की गई। जे एच ओझा के द्वारा बड़ली शिलालेख की खोज की जाती है। यह भी पूछा गया है एग्जाम के अंदर कि किसके द्वारा खोज की जाती है? जे एच ओझा के द्वारा बड़ली शिलालेख की खोज की जाती है। जी एच ओझा, गौरी शंकर हीराचंद ओझा, पूरा नाम है जी एच ओझा, तो अपन शॉर्ट नाम लिखते हैं इनका, और पूरा नाम है गौरी शंकर हीराचंद ओझा, जी एच ओझा के द्वारा। हाँ, खोज की जाती है जी एच ओझा के द्वारा इसके ना।
और ये जो बड़ली शिलालेख है राजस्थान का सबसे प्राचीन शिलालेख है, सबसे प्राचीन, सबसे प्राचीन, सबसे प्राचीन शिलालेख कौन सा है? बड़ली शिलालेख। खोज किसके द्वारा? जी एच ओझा के द्वारा। कहां पर है? बिल्कुल कहां पे? अजमेर के अंदर। बड़ली है, बड़ली अजमेर के अंदर है भाई। हाँ, नोट डाउन कर लिया करो साथ के साथ ही, नोट डाउन डबल बार, यानी आपका समय खराब होगा। लिखो चलो, बड़ली शिलालेख बड़ली अजमेर के अंदर है। बड़ली शिलालेख सीधे लिख लो, बड़ली अजमेर। कब का है? 433 ईस्वी पूर्व दो समय मिलता है, या 443 ईस्वी पूर्व का बड़ली शिलालेख है। इसकी खोज, इसकी खोज ऐसे लिखो, खोज डायरेक्ट लिख ला, लिख लिख लिया करो, खोज, खोज लिखकर डायरेक्ट लिख लेना जी एच ओझा। आप छोटे बच्चे तोड़े हो, जी एच ओझा। अब जी, जी एच ओझा के द्वारा तो एक खोज की जाती है, और अगली लाइन से लिखना है आपको राजस्थान का सबसे प्राचीन शिलालेख है साथियों, राजस्थान का सबसे प्राचीन शिलालेख है, राजस्थान का सबसे प्राचीन शिलालेख। राजस्थान का सबसे प्राचीन शिलालेख कौन सा है? बड़ली शिलालेख। हाँ, यह हो गया बड़ली शिलालेख के बारे में, यह आपको ध्यान रखना है। अगला शिलालेख है गोसुंडी शिलालेख। गोसुंडी शिलालेख। अब ये गोसुंडी शिलालेख अब ये कहां पर है? गोसुंडी शिलालेख चित्तौड़गढ़ के अंदर है। बिल्कुल चलो मैं साथ ही साथ नोट डाउन करवाते हुए चले। गोसुंडी शिलालेख चित्तौड़गढ़ के अंदर है। कहां पे? चित्तौड़गढ़ के अंदर। कौन सी सदी का है? द्वितीय सदी ईस्वी पूर्व का, द्वितीय सदी ईस्वी पूर्व का, सदी ईस्वी पूर्व का। कब का है? द्वितीय सदी ईस्वी पूर्व का है। कौन सा? गोसुंडी शिलालेख कहां पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर। ओके, अब इसकी खोज किसके द्वारा की जाती है? खोज, इसकी खोज की जाती है कवि राजा श्यामल दास के द्वारा। कवि राजा श्यामल दास के द्वारा इसकी खोज की जाती है। कवि राजा श्यामल दास के द्वारा। खोज किसके द्वारा की जाती है? कवि राजा श्यामल दास के द्वारा खोज की जाती है। और इसका अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? इसका अध्ययन किया जाता है डॉक्टर भंडारकर के द्वारा, डी आर भंडारकर के द्वारा, D R Bhandarkar, D R Bhandarkar के द्वारा जो घोसुंडी शिलालेख है उसकी खोज की जाती है। किस भाषा के अंदर है? संस्कृत भाषा में, संस्कृत भाषा के अंदर है। लिपि कौन सी है? ब्राह्मी लिपि। लिपि कौन सी है? ब्राह्मी लिपि है। यह घोसुंडी शिलालेख के बारे में ध्यान रखना है आपको ना। घोसुंडी शिलालेख चित्तौड़गढ़ के अंदर है, द्वितीय शताब्दी, द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व का है ना। खोज किसके द्वारा? कवि राजा श्यामल दास के द्वारा खोज की जाती है। अध्ययन डी आर भंडारकर के द्वारा, संस्कृत भाषा के अंदर लिखित है। लिपि कौन सी है? लिपि है ब्राह्मी लिपि। ओके, बिल्कुल ब्राह्मी लिपि लिखना है, ब्राह्मी लिपि। आवाज क्लियर आ रही है ना पीछे तक? ब्राह्मी लिपि लिखा हुआ है बोर्ड के अंदर, ब्राह्मी लिपि। जल्दी नोट डाउन कर लो। घोसुंडी शिलालेख के बारे में ध्यान रखना है। हाँ, सभ्यता भी पढ़ेंगे ना अपन। अब देखो पहले तो अपन क्या पढ़ेंगे, अभी तो शिलालेख का टॉपिक चल रहा है, दो तीन दिन तक हमारा शिलालेख का चलेगा। इसके पश्चात हम सिक्के भी पढ़ेंगे। सिक्कों को पढ़ने के पश्चात कुछ ताम्र पत्र भी लिखे गए, उनके बारे में भी देखेंगे। ताम्र पत्र देखने के पश्चात फिर हमारा सभ्यता का टॉपिक प्रारंभ होगा। आप इतने धीरे चलोगे तो तीन चार दिन का समय तो लगेगा। कितना समय लगता है? आधे घंटे का, आधा घंटा तो आप ऐसे खराब कर देते हो, और आधे घंटे की क्लास हो पाती है मुश्किल से अपनी। और शिलालेख के बहुत सारे।
थोड़ा फास्ट लिखा करो। हाँ यूट्यूब के ऊपर भी अपलोड होगी ना, लाइव चल रही, रिकॉर्डेड, हाँ रिकॉर्डेड होगी, रिकॉर्डिंग चल रही इसकी और यूट्यूब पर अपलोड कर दी जाएगी। लाइव, अरे लाइव इतना पॉसिबल नहीं है ना, मैं वही टॉपिक यहाँ पर आपको पढ़ाऊँ और वही फिर आपको लाइव दूँ, ये आपका ही तो फायदा हो रहा है इसके अंदर। आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएगी, यूट्यूब पर भी देख सकते हो ना घर जाके कि क्या क्या पढ़ाया आज सर ने। जैसे आप कोचिंग के अंदर उपस्थित नहीं हो पाते हो तो आप घर से बाद में देख सकते हो इस क्लास को, कितनी सुविधा दे रखी है आपको, फिर भी आप इस सुविधा का लाभ न लो तो आपकी गलती है। लाभ तो उठाना, उठाया करो, सब चीज़ों का लाभ मिल रहा है आपको तो लाभ लेना चाहिए ना। ओके, अच्छा शायरी, अरे देख एक बात बताऊं मैं तेरे को, शायरी ना तो आज दिन तक किसी एग्जाम के अंदर पूछी गई है और ना पूछी जाएगी। शायरी से न तो तेरा भला होने वाला है ना मेरा भला होने वाला है। शायरी से आज दिन तक किसी का भला हुआ है तो बताओ कि उसका भला हुआ है, नहीं हुआ ना। तो शायरी अपन यहाँ पर पढ़ने के लिए बैठा है, तू सिर्फ पढ़ाई किया कर। शायरी तो फिर जैसे तेरा सिलेक्शन हो जाएगा, आपके अंदर से यदि पचास का भी सिलेक्शन हो जाएगा ना, तो शायरी एक दिन शायरियों की क्लास रख लेंगे अपन, उसके अंदर टोटली शायरी सुनाएंगे अपन आपको ना। अब शायरी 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 याद नहीं है आज अपन को।